अगर आपको digital zero balance saving account चाहिए तो आपके लिए fi money saving account best choice हो सकता है। इस अकाउंट में आपको debit card, cheque book, mobile banking, UPI जैसे फैसिलिटीज़ मिल जाते हैं, जिससे आप बहुत ही आसानी से गूगल पे, फ़ोन पे, पेटीएम जैसे ऐप भी यूज कर पाएंगे। और साथ ही साथ आपको एक वीज़ा इंटरनेशनल डेबिट कार्ड भी मिल जाते हैं, जिससे आप बहुत ही आसानी से कोई भी इंटरनेशनल ट्रांजेक्शन भी कर सकते हैं। सो इस वीडियो में हम आपको fi money saving account open करने का कंप्लीट प्रोसेस बताने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं।
Fi money saving account open करने के लिए आपको सबसे पहले प्ले स्टोर से fi money ऐप को डाउनलोड कर लेना होगा। इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। ओपन करने के बाद कुछ इस तरह से आपको इंटरफेस देखने को आएगा। यहाँ पे आपको साइन अप पर करना है क्लिक। यहाँ पे आपको मोबाइल नंबर सेलेक्ट करना होगा जो भी आपके फ़ोन में होगा। इसके बाद आपको नेक्स्ट पर सिंपल करना है क्लिक। इसके बाद कुछ परमिशन आपको देखने को मिलेगा, इन परमिशन को आपको अलाउ कर देना होगा। आपके रजिस्टर नंबर पर एक OTP भेजा जाएगा, OTP यहाँ पे आपको डालना होगा। इसके बाद ओके गोट it पर आपको करना है क्लिक। यहाँ पे आप अपना ईमेल आईडी डालेंगे। इसके बाद यहाँ पे आपका जो भी आधार कार्ड और पैन कार्ड पे नाम होगा यहाँ पे आपको नाम डालना है। इसके बाद यहाँ पे आपको नेक्स्ट पर सिंपल करना है क्लिक। इसके बाद यहाँ पे आपको एक इनवाइट कोड यहाँ पे आपको डालना होगा। आप चाहें तो इसे छोड़ भी सकते हैं। आपको यहाँ पे एक ऑप्शन नीचे में देखने को मिलेगा कंटिन्यू विदाउट इनवाइट कोड, यहाँ पे आपको करना है क्लिक। इसके बाद यहाँ पे आपको नेक्स्ट पर सिंपल करना है क्लिक। इसके बाद यहाँ पे आपको कुछ पर्सनल इन्फॉर्मेशन डालना होगा। अगर आप सैलरीड होंगे तो सैलरीड पर करेंगे क्लिक। अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयमेंट होंगे तो यहाँ पे आप करेंगे क्लिक। आपका यहाँ पे कंपनी का नाम डालना है, आपका एनुअल इनकम कितना है यहाँ पे आपको डालना है। इसके बाद आपको करना है नेक्स्ट पर क्लिक। उसके बाद यहाँ पे कंफर्म पर करेंगे क्लिक। कंफर्म पर क्लिक करते ही यहाँ पे आपको सबसे पहले अपना पेन नंबर डालना होगा, जो भी आपका पेन नंबर है। आपका पेन नंबर पर क्या डेट ऑफ बर्थ है यहाँ पे आपको नीचे में डालना है। इसके बाद यहाँ पे आपको नीचे में एक ऑप्शन देखने को मिलेगा नेक्स्ट, आपको नेक्स्ट पर सिंपल करना है क्लिक। यहाँ पे अपना फादर नेम आपको डालना होगा, मदर नेम यहाँ पे आपको डालना होगा। आप चाहें तो यहाँ पे नॉमिनी ऐड भी कर सकते हैं। इसके बाद आपको करना है नेक्स्ट पर क्लिक। इसके बाद यहाँ पे आप अपना आधार नंबर डालेंगे, जो भी आपका आधार नंबर है। आप चाहें तो वर्चुअल आईडी भी डाल सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे आपको करना है नेक्स्ट पर क्लिक। आपके आधार कार्ड से जो भी मोबाइल नंबर लिंक होगा उस नंबर पर एक OTP भेजा जाएगा। OTP यहाँ पे आपको फिल करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको नेक्स्ट पर करना है क्लिक। यहाँ पे कुछ आपको टाइम लग सकता है, आपको वेट करना होगा जब तक नया पेज ओपन ना हो जाए। यहाँ पे आपको बताया जा रहा है कि आपको कैमरा में 4 डिजिट का वर्ड बोलना होगा। आपको वर्ड बोलने के लिए आपको नीचे में एक ऑप्शन देखने को मिलेगा नेक्स्ट, आपको नेक्स्ट पर करना है क्लिक। यहाँ पे कुछ परमिशन आपको देखने को मिलेगा, इन सारे परमिशन को आपको अलाउ कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपके कुछ इस तरह से कैमरा ओपन हो जाएगा। आपको डिस्प्ले पे 4 डिजिट का वर्ड देखने को मिलेगा, वही वर्ड आपको उसमें बताना है। इसके बाद यहाँ पे आपको अपने ATM card पे नाम क्या रखना चाहते हैं, यहाँ पे आप अपना ATM card पे जो भी नाम रखना चाहते हैं नाम डालना है। नीचे में आपको एक एड्रेस देखने को मिलेगा, इसी एड्रेस पर आपका ATM card deliver होगा। यहाँ पे आपको I accept पर क्लिक करके आपको नेक्स्ट पर करना है क्लिक।
इसके बाद यहाँ पे आपको स्वाइप करना है। स्वाइप करने के लिए यहाँ पे आपको सिंपल यहाँ पे सिलेक्ट करना है और इस तरह से आपको स्वाइप करना है। स्वाइप करने के बाद कुछ परमिशन आपको देखने को मिलेगा, इन परमिशन को आपको अलाउ कर देना है। इसके बाद सेंड SMS पर करेंगे क्लिक। आपने जो मोबाइल नंबर डाले थे उस नंबर पर एक्टिव प्लान के साथ साथ में कुछ मेन बैलेंस होना चाहिए, तभी आपका यहाँ पे मोबाइल नंबर वेरीफाई हो पाएगा। मोबाइल नंबर वेरीफाई होने के लिए आपको यहाँ पे कुछ इस तरह से मैसेज भेजना होता है और यहाँ पे मैसेज आपका जैसे ही सक्सेसफुल सेंड हो जाता है तो यहाँ पे कुछ इस तरह से आपको इंटरफेस देखने को आ जाएगा। इसके बाद आपको 1 से 2 मिनट का टाइम लग सकता है आपका अकाउंट ओपन होने में। आपको नोटिफिकेशन कुछ इस तरह से मिल जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आपका अकाउंट ओपन हो चुका है। आपका अकाउंट नंबर ऊपर में आपको देखने को मिलेगा, आपका डेबिट कार्ड का डिटेल्स नीचे में आप देख सकते हैं। इसके बाद आपको नेक्स्ट पर सिंपल करना है क्लिक। आप यहाँ से चाहें तो आप बहुत ही आसानी से अपना ATM card का पिन भी जनरेट कर पाएंगे। ATM card का पिन जनरेट करने के लिए आप यहाँ पे 4 डिजिट का नंबर यहाँ पे आपको डालना होगा। आपको फिर से ATM card का नंबर यहाँ पे फिर से डालना है। इसके बाद आपको करना है नेक्स्ट पर क्लिक। यहाँ पे आप चाहें तो अभी से आप अपने अकाउंट में कुछ पैसा डिपॉजिट भी कर सकते हैं। डिपॉजिट करने के लिए आप गूगल पे से भी आप डिपॉजिट कर सकते हैं। चलिए हमें बाद में करना है तो यहाँ पे आपको नीचे में एक ऑप्शन देखने को मिलेगा do this later, यहाँ पे हम करेंगे क्लिक। यहाँ पे fi money saving account mobile banking का कुछ इस तरह से आपको इंटरफेस देखने को आ जाता है। आपका अकाउंट बैलेंस कितना है यहाँ पे आपको ऊपर में देखने को मिल जाएगा। नीचे में आपको बहुत सारा ऑप्शन देखने को मिल जाता है जिससे आप अपने अकाउंट को भी मैनेज कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं, आपको यहाँ पे ऊपर करना है क्लिक। इसके बाद यहाँ पे आप चाहें तो बहुत ही आसानी से QR code scan करके पे भी कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं पैसा ऐड करने के लिए तो यहाँ पे आपको ऐड मनी पर करेंगे क्लिक। यहाँ पे आपको कितना बैलेंस ऐड करना है यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना होगा। फॉर एग्जाम्पल हम यहाँ पे 100 रुपीज़ डालते हैं। इसके बाद यहाँ पे डन पर करेंगे क्लिक। यहाँ पे हम गूगल पे सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे आपको नीचे में एक ऑप्शन देखने को मिलेगा ऐड फाउंड, यहाँ पे हम करेंगे क्लिक। यहाँ पे हम अपना गूगल पे का UPI pin डालेंगे। हमारा सक्सेसफुल ट्रांजैक्शन हो चुका है। इसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने जितना भी पैसा ऐड किए थे आपको ऊपर में देखने को मिलेगा। यहाँ पे एक मैसेज भी आ चुका है। इसके बाद यहाँ पे आप चाहें तो बहुत ही आसानी से आप किसी को भी पैसा ट्रांसफ़र कर सकते हैं। यहाँ पे हम डन पर करेंगे क्लिक। पैसा ट्रांसफ़र करने के लिए यहाँ पे आप देख सकते हैं ऊपर में हमारा 100 रुपये देखने को मिल रहा है। हम चाहें तो यहाँ पे पे वाला आइकन पर करेंगे क्लिक। पे वाला आइकन पर क्लिक करने के बाद हम 3-4 तरीके से हम बहुत ही आसानी से किसी को भी पैसा ट्रांसफ़र कर सकते हैं। हम स्कैन करके भी पे कर सकते हैं, डायरेक्ट बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र भी कर सकते हैं, फ़ोन नंबर से भी पे कर सकते हैं, UPI ID डाल के भी हम किसी को भी पैसा भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं। आपको यहाँ पे एक ऊपर में नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा, इस पर आपको करना है क्लिक। यहाँ पे आपसे बताया जा रहा है कि अगर आप वीडियो KYC complete करते हैं तो इतना आपको बेनिफिट मिल जाएगा। वीडियो KYC करने के लिए आपको नीचे में एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, यहाँ पे आपको करना है क्लिक। इसके बाद आप बहुत ही आसानी से वीडियो KYC भी कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं अपने ATM card को देखने के लिए तो यहाँ पे आप क्लिक करके आप बहुत ही आसानी से आप अपने ATM card का डिटेल्स भी देख सकते हैं। और यहाँ पे आप सेटिंग पर क्लिक करके आप अपना ATM card का ATM pin भी चेंज कर सकते हैं, ATM card भी मंगा सकते हैं और यहाँ पे लिमिट भी आप चेंज कर सकते हैं।
आपका ATM card आपके एड्रेस पर 7 से 10 दिन के अंदर मिल जाता है। तो इस तरह से आप बहुत ही आसानी से fi money saving account open कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई होगी तो प्लीज़ एक लाइक करें, चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करें। हम मिलते हैं किसी और ऐसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।